प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज गुजरात के आणंद में कृषि और खाद्य प्रसंस्करण पर राष्ट्रीय शिखर सम्मेलन के समापन सत्र के दौरान वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से किसानों को संबोधित करेंगे। प्रधानमंत्री कार्यालय की ओर से जारी एक बयान में कहा गया है कि शिखर सम्मेलन में प्राकृतिक खेती पर ध्यान केंद्रित किया गया है और किसानों को प्राकृतिक खेती के तरीके अपनाने के लाभों के बारे में भी सभी आवश्यक जानकारी उपलब्ध कराई जाएगी। पीएमओ ने कहा है कि सरकार किसान कल्याण के लिए प्रधानमंत्री की दृष्टि से प्रेरित है और वो उत्पादकता में वृद्धि सुनिश्चित करने के लिए प्रतिबद्ध है ताकि किसान अपनी कृषि क्षमता का अधिक से अधिक उपयोग करने में समर्थ हो। पीएमओ ने कहा कि सरकार ने कृषि में बदलाव लाने और किसानों की आय बढ़ाने के लिए अनेक उपाय शुरू कर दिए हैं। प्रणाली की स्थिरता, लागत कम करने, बाजार पहुंच और किसानों को बेहतर मूल्य दिलाने के लिए की जा रही पहलों को बढ़ावा देने और उनका समर्थन करने के प्रयास किए जा रहे हैं। पीएमओ ने कहा कि ऐसी रणनीतियों पर जोर देने और देश के किसानों को संदेश देने के लिए गुजरात सरकार प्राकृतिक खेती पर ध्यान देते हुए कृषि और खाद्य प्रसंस्करण पर राष्ट्रीय शिखर सम्मेलन का आयोजन कर रही है। ये तीन दिवसीय शिखर सम्मेलन चौदह से सोलह दिसंबर तक आयोजित किया जा रहा है। शिखर सम्मेलन में आईसीआर के केंद्रीय संसाधनों, राज्यों में कृषि विज्ञान केंद्रों और एटीएमए नेटवर्क के माध्यम से लाइव जुड़ रहे किसानों के अलावा पाँच हजार से ज्यादा किसान उपस्थित रहेंगे। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज किसानों को संबोधित करेंगे, किसी से जुड़े फायदे और किस तरह से शिखर सम्मेलन में प्राकृतिक खेती पर ध्यान केंद्रित किया जा रहा है, इसको लेकर किसानों से बातचीत भी कर सकते हैं।